इस संसार का रचनाकार जो चाहता है बस वही होता है, चाहे सूरज का उगना हो, हवाओं का चलना हो, चिड़ियों का चहचहाना हो, नदी, पहाड़, कंकड़ पत्थर, यहाँ तक कि जीवन मरण, सब कुछ उस विधाता के हाथों में है। लेकिन इसी प्रत्यक्ष दुनिया में एक और दुनिया है जिसे चैतन्य लोक कहा जाता है। एक बार जो इस अदृश्य दुनिया का उपासक बन जाता है तो फिर ईश्वरीय साक्षात्कार के लिए खुली आंखों के मायने खत्म हो जाते हैं। चेतना की इस दुनिया के साधक का सामर्थ्य ऐसा हो जाता है कि वो चाहे तो स्वयं नारायण को भी सदेह दर्शन देने के लिए आना पड़ता है। जगत गुरु रामभद्राचार्य भी चेतना के इसी संसार का एक हिस्सा हैं, जिन्होंने अब तक के जीवन काल में ऐसे ऐसे चमत्कार किए हैं जिसकी सामान्य दुनिया में कल्पना भी नहीं की जा सकती। जगत गुरु रामभद्राचार्य एक ऐसी शख्सियत जिन्हें दुनिया ने जब देखा तो उनकी आंखें नहीं थीं, लेकिन जब रामभद्राचार्य ने अपनी दिव्य आंखों से इस दुनिया को देखा तो नील कपोल राम खुद दर्शन देने चले आए। उनकी आंखें भले ही दो साल की उम्र में बीमारी के कारण चली गई थीं, लेकिन इस दुनिया को अपनी दिव्य दृष्टि से जिस तरह रामभद्राचार्य जी ने देखा, उसे खुली आंखों से भी दुनिया कभी नहीं देख पाई। विधाता ने भले ही बचपन में उनकी आंखें ले ली थीं, लेकिन उन्हें ज्ञान और प्रतिभा की ऐसी खान बना दी जहां से धर्म और अध्यात्म के हजारों हजार अनुसंधान किए जा सकते हैं। रामभद्राचार्य का जन्म यूपी के जौनपुर जिले में सरयूपारी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। साल 1950 में मकर संक्रांति के अद्भुत संयोग में शची देवी और राजदेव मिश्रा के घर अद्भुत प्रतिभा के धनी एक ऐसे पुत्र का जन्म हुआ जिसका बचपन में नाम गिरिधर मिश्रा रखा गया। लेकिन आगे चलकर यही बेटा वेद, गीता, रामायण, महाभारत जैसे तमाम शास्त्रों को कंठस्थ कर रामभद्राचार्य के नाम से मशहूर हुआ। रामभद्राचार्य की उम्र जब दो साल थी तब उन्हें रोहे नाम की एक संक्रामक बीमारी हो गई थी। तब परिवार वाले उन्हें पास के ही एक डॉक्टर के पास ले गए। बताया जाता है कि डॉक्टर ने उनकी आंखों में गर्म लिक्विड डाल दी थी, जिसके चलते उनकी दोनों आंखों की रोशनी चली गई। इसके बाद उन्हें इलाज के लिए कई बड़े संस्थानों में ले जाया गया, लेकिन आंखों की रोशनी वापस नहीं आई। बीमारी के चलते बचपन में ही आंखें नहीं रहीं। इसके बावजूद भी वो कभी भी इस बात से निराश नहीं हुए, बल्कि नियति की इच्छा मानकर इसे स्वीकार किया और पितामह के घर पर ही उन्होंने महाभारत, रामायण, सुख सागर, विश्राम सागर, ब्रजविलास जैसे तमाम ग्रंथ सुनकर ही कंठस्थ कर लिए। चार साल की उम्र तक वो कविता पाठ करने लगे। उनकी उम्र तब आठ साल की थी जब रामभद्राचार्य ने राम कथा और भागवत पाठ करना शुरू कर दिया था। उनकी आध्यात्मिक कौशल के चलते ही पद्म विभूषण सम्मान भी मिला है। रामानंद संप्रदाय के चार जगत गुरु रामानंदाचार्यों में एक रामभद्राचार्य भी थे। साथ ही चित्रकूट में रामभद्राचार्य ने दिव्यांग विश्वविद्यालय की स्थापना की।
इस विश्वविद्यालय के आजीवन कुलाधिपति रामभद्राचार्य जी ही हैं। रामभद्राचार्य को ईश्वरीय आशीष प्राप्त है। शायद इसीलिए उन्होंने बिना ब्रेल लिपि का सहारा लिए उस ज्ञान का भंडार बन गए जिसे दुनिया दोनों आंखों के रहते हुए भी नहीं कर पाती। ये रामभद्राचार्य की जन्मजात प्रतिभा ही थी कि उन्होंने पंडित मुरलीधर मिश्रा के सानिध्य में पांच साल की उम्र में पंद्रह दिनों में सात सौ श्लोकों के साथ भगवत गीता रट ली। सात साल की उम्र आते आते पूरी रामचरित मानस कंठस्थ कर चुके थे। धीरे धीरे उन्होंने वेदों, उपनिषदों, पुराणों को भी कंठस्थ कर लिया। अयोध्या के विद्वान ईश्वरदास महाराज से गायत्री मंत्र के साथ गुरु दीक्षा ली। कम उम्र में ही रामभद्राचार्य कथावाचक के तौर पर प्रसिद्ध हो गए। उन्होंने जौनपुर के आदर्श गौरीशंकर संस्कृत महाविद्यालय के बाद वाराणसी के संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय से उच्च शिक्षा प्राप्त की। उन्नीस सौ चौहत्तर में उन्होंने शास्त्री की उपाधि ली और फिर आचार्य यानी परास्नातक भी संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय से किया। साल उन्नीस सौ छिहत्तर में रामभद्राचार्य के मुख से करपात्री महाराज ने रामचरितमानस सुनकर उनसे वचन लिया। उन्होंने आजीवन ब्रह्मचारी और विवाह न करने का वचन लिया। साथ ही वैष्णव पंथ में दीक्षा लेने की सलाह दी। उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को कार्तिक पूर्णिमा के दिन रामानंद संप्रदाय में श्री श्री एक हजार आठ रामचरण दास महाराज से दीक्षा पूर्ण हुई और फिर वो गिरिधर मिश्र की जगह रामभद्र दास यानी रामभद्राचार्य कहलाए। जगतगुरु रामभद्राचार्य ने राम मंदिर विवाद के दौरान अदालत में अपना बयान भी दर्ज करवाया था, जहां महाराज जी ने एक श्लोक के जरिए अयोध्या की जियोग्राफिकल तस्वीर दिखाते हुए ठीक उस जगह का वर्णन किया था जहां प्रभु श्री राम का जन्म हुआ था। तो वहीं हनुमान चालीसा में पढ़ी जा रही त्रुटियों को भी रामभद्राचार्य जी ने ही शुद्ध करवाया। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के गुरु के तौर पर भी रामभद्राचार्य जी को जाना जाता है। उनकी आध्यात्मिक उपलब्धियां ऐसी हैं जो शायद नेत्र होते हुए भी इंसान हासिल नहीं कर सकता। रामभद्राचार्य ने हिंदी, संस्कृत समेत तमाम भाषाओं में लिखे वेदों, उपनिषद और पुराणों का ज्ञान हासिल किया। फिर मेहनत और प्रतिभा के बलबूते बाईस भाषाओं में विद्वता सीख ली। हिंदी, संस्कृत जैसे विषयों पर अस्सी धार्मिक ग्रंथों की रचना कर दी। वे देश दुनिया में प्रसिद्ध राम कथावाचक बने। रामभद्राचार्य ने चित्रकूट जिले में तुलसी पीठ की भी स्थापना की।